महापुरुष सिर्फ एक समुदाय के नहीं होते, बल्कि वे समूचे समाज के होते हैं। उनके विचार को समाज के व्यापक हित में देखा और परखा जाना चाहिए। दुर्भाग्यवश आज के सामाजिक और राजनीतिक परिदृश्य में बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के दर्शन को जातीय और धार्मिक खांचे में बांटकर देखने की कोशिश हो रही है। बाबा साहब के लेखन एवं उनके भाषणों को जितना पढ़ते जाते हैं, हमें उनके विचारों की प्रतिबद्धता और उसकी व्यापकता भारतीय समाज के संदर्भ में और ज़्यादा प्रतिबद्ध और विस्तारित नजर आती है। डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर का समूचा सामाजिक दर्शन सिर्फ तीन शब्दों स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व पर ही केंद्रित है। वे समाज में समानता के दर्शन को अमली जामा पहनाने के समर्थक रहे। वे समानता के सबसे बड़े समर्थक रहे। जीवन भर उन्होंने सामाजिक समानता के लिए कठिन संघर्ष किया। इसका प्रभाव भारतीय संविधान पर भी दिखता है। बेशक संविधान की उद्देशिका को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा के समक्ष प्रस्तुत किया था, लेकिन उसमें समानता और बंधुत्व की जो अवधारणा समाहित है, उस पर डॉक्टर अंबेडकर का भी असर है। गांधी भी समानता के कट्टर समर्थक थे। ऊंच नीच और छुआछूत के विरोध में भारत के सभी महान मनीषाएँ, चाहे वे डॉक्टर केशव बलिराम हेडगेवार हों या फिर दीनदयाल उपाध्याय या राम मनोहर लोहिया, सबने इस पर जोर दिया है। चूँकि संविधान निर्माण प्रक्रिया में डॉक्टर अंबेडकर की सीधी पहुँच और भागीदारी रही, इसलिए संवैधानिक व्यवस्था में समानता और बंधुत्व की सोच की बड़ी वजह डॉक्टर अंबेडकर ही रहे। डॉक्टर अंबेडकर को आज एक विशेष धार्मिक खांचे में भी बांटने और उन्हें अलग तरह से परिभाषित करने की कोशिश हो रही है, जबकि ऐसा नहीं है। उन्होंने धार्मिक कट्टरता, विशेषकर इस्लाम एवं उसके अनुयायियों को लेकर जो कहा वह ध्यान दिया जाना चाहिए। भारत विभाजन के डॉक्टर अंबेडकर विरोधी थे। उन्होंने भारत विभाजन के लिए जिस विचारधारा को जिम्मेदार माना है, आज उसी विचारधारा के नज़दीक उन्हें स्थापित करने की कोशिश हो रही है। डॉक्टर अंबेडकर ने सामाजिक समानता के लिए आज़ादी के बाद देश में भूमि सुधार लागू करने का समर्थन किया था। उनका कहना था कि भूमि सुधार लागू करने के बाद जो जमीन बचे उस पर सरकार को भूमिहीन जातियों से खेती कराना चाहिए। अपनी पुस्तक स्टेटस एंड माइनॉरिटी में अंबेडकर ने लिखा है कि जब बची हुई भूमि में खेती की उपज को उसमें कार्य करने वालों के बीच जरूरत के हिसाब से बांट दिया जाना चाहिए। इससे समाज के हाशिए पर पड़े व्यक्ति का विकास होगा और वह भी सामाजिक हित में आगे बढ़कर काम करेगा। डॉक्टर अंबेडकर को आज हिंदुत्व विरोधी के तौर पर भी स्थापित करने की कोशिश हो रही है, जबकि उन्होंने हिंदुत्व का कभी विरोध नहीं किया। जाति व्यवस्था के बुराइयों को वे जरूर विरोधी रहे।
जाति व्यवस्था की बुराइयों का भारतीय समाज के किसी भी हस्ती ने कभी समर्थन नहीं किया है। इसलिए डॉक्टर अंबेडकर को भी इन्हीं संदर्भों में देखा और समझा जाना चाहिए।